नदियों की पवित्प्रता और अविरल्ता आज हाश्ये पर है लगतार घटता जल इस्तर और सूखी नदिया जहां चिंता का विश्य है वहें औधोगी करण से हो रहे प्रदूशल के चलते नदियों का पानी उपयोग करने लायक नहीं बच रहे इसी पर एक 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 हाश्ये पर नदियों की अविरल्ता जल सन्वर्धन और सन्रक्षन के लिए सिर्फ होते है दावे हकीकत में अस्तित्व विहीन हो रही कई नदिया दूशित पानी से नदिया हो रही मैली प्रिश्यासन के अंदेखि से भी खत्म हो रहा नदियों का अस्तित्व नदियों की अविरल धारा की पवित्रता की कभी कस्में ली जाती थी, मगर आज वो पवित्रता ज्वनमानस के कच्च्वे लालच और लापरवाही से मैली हो चुकी है इतना ही नहीं, कई नदियों का तो अस्तित्व ही खत्म हो गया तो कुछ नदियों का पानी सूख गया वहीं कुछ नदियों के पास बनी पेपर मिलो ने तो दूशित पानी नदियों में छोड़ कर नदियों के पानी को ही मैला कर दिया जबकि नदियों के संरक्षन और संवर्धन के लिए सरकार की तरफ से कई योश्राइं चलाई जा रही है साथी प्रदूशन नियंतरन बोट को भी नदियों की आविरलता के लिए कई जिम्मेदारी दी गई है केंद्र सरकार की तरफ से भले ही नदियों के सनरक्षन और सनवर्धन के दावे किये जा रहे हो लेकिन जमीनी हाकिकत तो कुछ और ही बया करती है कहीं नदियों में आतिक्रमन हो चुका है तो कहीं नदियों में दूशित पानी छोड़कर नदियों के पानी को पीने योगे नहीं रखा गया इसके लिए अब विभाग जागरुकता अभ्यान की साथ साथ प्रश्वयासन की मदद से नदियों को बचानी की पहल की शुरुवात करने जा रहा है बहरहाल नदियों का अस्तित्व धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है और नदियों को स्वच्च रखने को लेकर जन प्रतिनिधी हो या फिर प्रुदूशन नियंतरन वोड के अधिकारी सभी के दावे खोखले साबित हो रहे हैं वहीं अधिकारी सेमिनार और सरकारी फाइलों में ही नदियों के सनवर्धन और सनरक्षन के ढोल पीटते रहते हैं लेकिन अब देखना ये होगा कि क्या वाकई में विभाग नदियों के अस्तित्व को बचाने की इस पहल पर सही दिशा में काम कर पाती है जन्तंत्र टीवी के लिए आरिफ खान की रिपोर्ट काशिपूर निस्तारान किया है शिवर में सबसे जादा लोगों को विद्द विभाग से संबंदित शिकायते मिली हैं जिसे लेकर चुलादकारी ने संबंदित अदकारियों को जल्द से जल्द सभी शिकायतों का निप्टारा करने के निर्देश दिये वहीं चुला अधकारी ने अधकारियों को कड़े निर्देश दिये हैं कि सल्ट की सभी नियाय पंचायतों में शिविर लगाए जाएं और आजादी के 75 वे अमरत मौत सब के तहट SSP रानी खेद की तरफ से साइकल रैली निकाली गई है यह रैली SSP कोड़ द्वार कोड़ गोदाम से दिली राष्ट पिता मातमा गांदी की समाधवी स्थल राजखार्ट के लिए रवाना की गई है आपको बता दें कि एक तरफ चहां देश आजादी का 75 वा अमरत मौत सब मना रहा है तो बहीं सीमा स्थरस्थ बल SSP भी आशादी की 75 वी वर्ष कार्ट मना रहा है जिसके लिए SSP गौालदम और SSP जीजी हाट ने 34 सरस्य साइकल दल को कार्ट गोदाम से दिली में दो अक्टूबर राश्पती मातमा गांदी की जैनती पर मनाने के लिए भब समारों में शामिल होने के लिए रवाना किया है आजादी का अमरत मौत सब जैसा कि आपको पता ही है बारत की सुतंतरता के का ये 75 वा वर्ष है और सारे देश में देशवाजी से आजादी का अमरत मौत सब के रूप में मना रहे हैं इसी क्रम में हमने साइकल रैली आयोजित की है जो कि सिमानत शेत्र में स्थित हमारी 11 वाईनी डीडी हाट से एक हमारी टीम आई है जो कि राजगाट तक जाएगी और दूसरी हमारी साइकल रैली की टीम ट्रेनिंग सेंटर गौल्दम जो हमारा चमोली जिले में है वहाँ से एक साइकल रैली आई है जो कि आज काडगुदाम से जिसे फ्लैग ओफ किया और उत्रखंड में काफी लंबे समय से आश्वा कारिकरता निश्चित मांदे इंस्टूरेंस और कोरोना काल के दौरान दी गई सेवाओं के लिए प्रोतसाहन राश्ची की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रही है वद्वार को अपनी मांगे पूरी ना होने से नाराज आश्चा कारिकरताओं ने सचवाले कूच किया है जहां पुलिस ने वेरिकेटिंग लगा कर उन्हें रोकने की कोशिश की जिसके बाद आश्चा कारिकरता सड़क पर बैठ गई और सरकार के खलाफ शमकर नारेवाज दोनों जगाहों पर रेड में एश्टी अफ ने तीन आरूपियों को ग्रफतार किया है आपको बता दें कि एश्टी अफ की टीम ने रुड़की में सटोरी शशांग गोयल को अरेश्ट किया है तो बहीं सितार गंच में भी दो आरूपियों को ऑनलाइन सटा खेलते हुए ग्रफतार किया गया है वहीं एश्टी अफ पुलिस अधिक्षक चंद्र मोहन सिंग ने बताया है कि आरूपियों शशांग सुल्तान 666 अप्लिकेशन पर ऑनलाइन सटा खिला रहा था लोगों की तरफ से सटे पर लगाई गई रखम को आरूपी के आई सियाई सियाई बैं शविशलेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एड प्रेस्टा बेल इकन नेवर मिस्स अनी अपडेट